मैंने देखी Oppenheimer और मैं आपके साथ कुछ ऐसे यूनिक पॉइंट शेयर करना चाहता हूँ इस मूवी के बारे में जो कि इसे बहुत ज़्यादा यूनिक, डिफरेंट और एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीली डिफरेंट मूवी बनाते हैं as compare to other Christopher Nolan movies. और ये मूवी एक बहुत ज़्यादा डीप और फिलोसॉफिकल एक्सपीरियंस आपको देगी अगर आप इस मूवी को देखते हो, and that is something which you will definitely feel. सबसे पहली चीज़ जो आप नोटिस करोगे अगर आप इस मूवी को देखते हो, जो कि मैंने नोटिस की, वो है साइंटिफिक टेम्परामेंट। इस मूवी के अंदर सारे के सारे जो कॉन्वर्जेशंस होते हैं, जो भी बातचीत होती है दो कैरेक्टर्स के बीच में, वो बहुत ज़्यादा टेंस होते हैं, बहुत ज़्यादा पॉलिटिकली डीप कॉन्टेक्स्ट के साथ बोले गए होते हैं, बहुत ज़्यादा डीप फिलोसॉफिकल मीनिंग्स रखते हैं और बहुत सारी साइंटिफिक चर्चाएं भी होती है और साइंटिफिक टर्म्स का इस्तेमाल किया जाता है इन those conversations, जिनको अगर आप ध्यान से सुनोगे तो आप उसमें से कई सारी चीज़ों को नोटिस कर पाओगे, समझ पाओगे और एक हाई लेवल पे जाके, इंटेलेक्चुअल लेवल पे जाके जो बातचीत होती है, उस बातचीत को ये मूवी बहुत ज़्यादा खूबसूरती से और अलग-अलग डायमेंशन से एक्सप्लोर करती है, जो कि इस मूवी की one of the best USP है। और क्रिस्टोफर नोलन ही इस मूवी को इस तरह से इन डीप कॉन्वर्सेशंस के साथ प्रेजेंट कर सकते हैं हमारे सामने, और कॉन्ट्राडिक्टिंग सिनेरियोज जिस तरह से प्रेजेंट किए गए हैं अलग-अलग in terms of conversations, those are something which are really mind blowing, which you will definitely feel in this movie. दूसरी और इम्पॉर्टेंट चीज़ इस मूवी को लेकर है इसकी फिलॉसफी और इसकी साइकोलॉजी। फिलॉसफी ये है कि अगर एक ऐसा साइंटिस्ट है जिसने एक ऐसी चीज़ बनाई है जो कि on click of a button पूरी दुनिया को डिस्ट्रॉय कर सकता है, उस साइंटिफिक माइंड के ऊपर क्या असर होगा जब उसने ऐसी एक टेक्नोलॉजी बना दी है जो कि पूरी दुनिया का इस लेवल पे डिस्ट्रक्शन कर सकती है कि पूरी की पूरी ह्यूमैनिटी, एग्जिस्टेंस ऑफ ह्यूमंस खत्म हो सकते हैं। That is something which is the pressure जो कि आप Cillian Murphy के कैरेक्टर को फील करते हुए देख सकते हो। और ये चीज़ एक बहुत बड़ी बात है। भगवत गीता के भी बहुत सारे रेफरेंसेस इसके अंदर दिए गए हैं, आप उन रेफरेंसेस से रिलेट कर पाओगे, समझ पाओगे। और भगवत गीता को यहाँ पे एक ऐसी किताब के रूप में दिखाया गया है जिससे Cillian Murphy जिसे पढ़ते हैं, यानी Oppenheimer पढ़ते हैं, और उन्हें कई सारे अलग-अलग पर्सपेक्टिव्स मिलते हैं भगवत गीता को पढ़ने के बाद, जिसे जिन्हें वो यूटिलाइज करते हैं अपने साइंटिफिक जर्नी के परस्यूट में, जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त चीज़ है। और ये चीज़ मुझे पसंद आई क्योंकि यार Bhagavad Gita is something which is very essential in our culture and scientist from other part of the world are also reading Bhagavad Gita और उसमें से बहुत अच्छी नॉलेज ऑब्टेन कर रहे हैं। ये चीज़ एक बहुत बढ़िया पॉइंट है जो कि इस मूवी के अंदर नोट आउट किया गया है, पॉइंट आउट किया गया है, दिखाया गया है। तीसरा है timeline based cinematography. Black and white अलग टाइमलाइन, कलर अलग टाइमलाइन, और ये चीज़ बहुत ज़्यादा यूनिक लगती है। अगर आप देखोगे मूवी को तो वो उसका जो एक्सपीरियंस है इसे एनहांस कर देती है, the black and white and the colours of the movie. और ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है, बहुत डिफरेंट लगती है। और ये चीज़ क्रिस्टोफर नोलन की जो मूवीज़ होती है वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग होती है, तो ये एक ऐसी चीज़ है जो कि इस कन्फ्यूजन को अलग करने का भी काम करती है। तो लोग, आप ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होगे, आप समझ जाओगे कि अगर ब्लैक एंड वाइट है तो इसकी टाइमलाइन अलग है जो इवेंट्स हो रहे हैं, और अगर ये कलर्ड है तो इसकी टाइमलाइन अलग है, जो कि एक क्लैरिटी देने के लिए नोलन ने इस मूवी के अंदर ऐड की है, और ये एक यूनिक बात है। साथ ही साथ इस तरह से बायोपिक जो यूनिकनेस के साथ नोलन ने बनाया है, शायद ही कोई एक डायरेक्टर इतना यूनिकनेस के साथ और इतनी ज़्यादा एफर्ट के साथ कोई एक बायोपिक बनाएगा, and that is something which really is something extraordinary. और पहली बार मैंने देखा कि किसी एक साइंटिस्ट की मूवी को इतना ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से ग्लोरीफाई किया गया किसी साइंटिस्ट को, और उसकी जर्नी को सेलिब्रेट किया गया, जो कि हमें दिखाई देता है इस मूवी के अंदर, जो कि एक बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि बहुत लंबे टाइम से हमने ऐसी बहुत कम मूवीज़ देखी हैं जो कि किसी साइंटिस्ट की जर्नी को बहुत ज़्यादा डीपली एक्सप्लोर करती है और उसे ग्लोरीफाई करती है। बॉलीवुड में भी ऐसी बहुत अभी रिसेंटली कुछ मूवीज़ आई है, लेकिन उससे पहले ऐसी मूवीज़ बहुत ही कम बनी है, and that is something which is a very extraordinary point. और एक और चीज़ मैं ऐड करूंगा कि जो कॉन्वर्जेशंस चलते हैं कैरेक्टर्स के बीच में, उनमें इंटेंसिटी, उनमें जो इंटेंस प्रेशर, या हम कह सकते हैं कि जो एनवायरनमेंट क्रिएट करने का काम करते हैं, वो करता है म्यूज़िक। मैं कहूँगा music is something which is just, मैं कहूँगा कि एकदम बहुत ज़्यादा बारीकी से अगर किसी मूवी के लिए म्यूज़िक को बनाया गया है तो वो इस मूवी के अंदर है, जो कि आप फील करोगे बहुत सारे पॉइंट्स पे। और साइंटिफिकली किसी अगर फॉर एग्जांपल साइंटिफिक कोई एक्सपेरिमेंट हो रहा है तो उसमें किस टाइम पे कौन सी आवाज़ आती है, तो उस हिसाब से उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, उस रिसर्च को नोट करते हुए यहाँ पे आवाज़ें आती हैं when the experiments are done, and that is something जो कि आपका माइंड ब्लो कर देती है। इसमें एक एग्जांपल है कि जब बॉम्ब फटता है तो कुछ देर बाद आवाज़ आती है, एंड वो भी यहाँ पे पूरी तरीके से प्रॉपरली दिखाया गया है, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। और इसकी बैकग्राउंड म्यूजिक की जो इंटेंसिटी है, it is something which will bind you to the movie, और ये आपको इमोशनली भी वो जो टेंशन प्रेशर है वो फील करवाएगी बहुत ज़्यादा डीपली इस मूवी के अंदर। नेक्स्ट है कैमियोज। इसमें सिर्फ आरडीजे का कैमियो नहीं है बल्कि और भी कई सारे कैमियोज हैं और मैं आपसे कह सकता हूं कि जितने भी कैमियोज हैं सारे के सारे कैमियोज बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल तरीके से इंटरट्वाइन हो जाते हैं with the character of Oppenheimer और आपको ऐसा नहीं लगता कि कोई भी कैमियो अलग से बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो गया है। नहीं, हाईलाइट हमेशा हमारे Cillian Murphy ही रहते हैं, लेकिन ये कैमियोज इस तरह से ब्यूटीफुली स्टोरी के अंदर इंटरवोवन है कि वो पूरे एक फ्लो में निकल जाते हैं और आपको वो जो हिट होना चाहिए कैमियो का वो भी मिल जाता है, लेकिन साथ ही साथ आपको ये भी लगता है कि हाँ ये कैमियो स्टोरी का पार्ट है and that is something which is a very beautiful thing about this movie. इसके बाद हम लास्ट लास्ट में बात करते हैं द ब्लास्ट सीक्वेंस के बारे में, जो कि मुझे पसंद आया। सारी चीज़ें विजुअली बहुत बढ़िया तरीके से दिखाने की कोशिश की है क्रिस्टोफर नोलन ने और यहाँ पे कहा जा रहा है कि उन्होंने सच में <laughs> एटॉमिक बॉम्ब फोड़ा था और उसी के बाद उन्होंने उसे शूट किया था और जिस तरह से पार्टिकल्स की जो मूवमेंट्स दिखाई है वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा विजुअली स्टनिंग लगी। बहुत सारी चीज़ें हैं जो इसके अंदर बहुत ज़्यादा डिटेलफुली की गई हैं जो कि इस मूवी को एक बहुत ज़्यादा अलग लेवल का डिटेल्ड और एक रिच सिनेमैटिक एक्सपीरियंस बनाती हैं और क्रिस्टोफर नोलन की इस बात को हम डिनाई नहीं कर सकते। एक नेगेटिव पॉइंट की मैं बात ज़रूर करना चाहूँगा और वो ये है कि अगर आप एक्सपेक्ट करके जा रहे हो कि इस मूवी के अंदर आपको कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नोलन स्टाइल की मूवी का एक्शन या ऐसी कुछ चीज़ें देखने मिलेंगी तो वो नहीं देखने मिलेंगी। ये एक बहुत ज़्यादा डीप कॉन्वर्जेशन और डॉक्यूमेंट्री स्टाइल में बनाई गई मूवी है जो कि नोलन ने पहली बार प्रेजेंट की है। तो हाँ, एक अलग थोड़ी फील होगी as compare to Nolan movies जो आप पहले देख चुके हो, लेकिन इसमें फिर भी नोलन की कई सारी चीज़ें आपको डीपली देखने मिलेगी। ये था मेरा एक्सपीरियंस Oppenheimer देखने का। आपका एक्सपीरियंस क्या था Oppenheimer देखने का, आप डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हो और इसी तरह के वीडियोस के लिए आप मुझे फॉलो या सब्सक्राइब भी ज़रूर कर सकते हो।